बॉट बॉर्णिंग तुशंपूरुना स्टूटंस आज हम क्या करेंगे? Mathematics Subject Class 2 का, चैप्टर नम्बर 2 हम आज करेंगे चैप्टर नम्बर 2, Class 2 और बुक का नाम है New Learning Composite Mathematics चैप्टर नम्बर 2, Numbers Up to 1000 चैप्टर में आपको यहां पे क्लियर होगा कि किस तरीके से 1000 तक Numbers हमको बोलना होता है और किस तरीके से हम उसे लिखते हैं हमने पहले 2-digit Numbers पढ़ लिए हैं, 3-digit Numbers पढ़ लिए हैं अब हमें क्या करना है? 4-digit Numbers पढ़ना हैं, जो कि 1000 से स्टार्ट होता है Just like आप यहां देख रहे हो, 99 में हम 1 add कर रहे हैं, तो वह 100 हो जाता है तो 99 में अगर हम 1 add कर रहे हैं, वह 3-digit Numbers पन गया यहां तक हमें 2-digit Numbers मिलता है, मिलता है इसके जस्ट बात फिर 3-digit स्टार्ट हो जाता है 3-digit का smallest number बोलते हैं, यह 2-digit का सबसे वड़ा number है और यह 3-digit का सबसे छोटा number है 99 में 1 add किया, तो 100 हो गया, और फिर 91 is equal to 90 में, sorry 99 में 110 add, 90 में 110 add किया, मतलब 90 में 10 add किया, तो 100 बन गया अब 10 10s, 10 10s means 9 10s और 110 इन दोनों को मिला कि 10 10s हो जाते हैं, इसको हम 100 बोलते हैं, मतलब 100 में 10 10s होते हैं, ठीक है in the place value chart हमें किसकर से represent करना होता है, once 10s और 100, once पहले होता है, फिर 10s होता है, फिर 100s होते हैं counting 10s, counting 100s, अब यहां देखिए, यह 10 10 के blocks हो, pillars हैं, किसके 10 10 के pillars हैं, मींस हर एक pillar में 10 blocks हैं मतलब 1 pillar, 2 pillar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, और इन में हैं कितने-कितने 10, means 10 10 blocks, 10 pillars में दिये हुए हैं अगर हम इन सारे 10 को मिला दे हैं, क्योंकि इन में 10 10 हैं, तो 10 10s हो जाएंगे, means अगर हम इन यह पूरे 10 count करें, तो यह आपके 100 हो जाएंगे, इनको हम एक में जोड देंगे, इस तरह 1 layer बना देंगे, तो इसको हम 100 कह सकते हैं, क्योंकि आप बस में जोइन हो गया, 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus, इस तरह करते करते हैं, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, यह complete 100 हो गया, मतलब एक ब्लॉक में 10 हैं, तो 10 10 मिला के, जब हम 10 पूरे कर लेते हैं, means 10 pillars लिया हमने, 10 10 के blocks मिला के, तो वह आपका 100 बना देता हैं, ठीक हैं? यहाँ पे 100 blocks हैं, मतलब एक-एक block को count करो, तो यह 100 है, और अगर हम strips देखें, pillars देखें, तो वह 10 हैं, ठीक हैं? Counting in hundreds, hundreds में count करें, यह 100, यह 2 layers हैं, तो 200, यह 3 layers हैं, 300, यह 100-100 के हैं layers, इसलिए हम इसको जितने layers हैं, उतने count करके 100 से multiply कर दोंगे, 6 layers हैं, 600, 7 layers हैं, 700, 8 layers है, 800, 900 है, तो इसलिए, sorry, 9 layers है, तो इसलिए 900, Let's do exercise 2A, 2A में क्या करना है, 10 10s, means 10 10s में क्या है, 100, 100, तो यह 100 हो गया, 20 10s, 200, 30 10s, 300, means जितने 10s हो रहे हैं, 20 10s है, 200, 30 10s है, 300, 40 10s है, 400, like this, 90 10s है, 900, इस तरीके से आपका complete हो जाएगा, Next, question number 2, यहाँ पे आपको numerals with number names करना है, यह 200 है, 2 layers है, 100, 100 के, तो यह 200 है, यहाँ पे आप लिखोगे, 200, number name, 200 के spelling लिखता होगे, आपको layers count करना है, यहाँ पे 100, 100 के 2 layers है, यहाँ पे हो गया, 200, 200, फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे इसकी spelling लिखनी है, 200, like this, right, So you have to complete it in this process, 4 layers, 400, 7 layers, 700, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 layers, 900, उसके बाद उसकी spellings आपको इधर लिखनी है, means number names, Writing numbers beyond 100, beyond 100 means, 100 के बाद क्या आता है, 101, 102, 103, 104, means यह 100, 100 तो रह गया, साथ में, यह एक-एक blocks उसमें add होते जाते हैं, 1, 2, then 5, then 8, like this, तो हम कैसे पढ़ेंगे इसको, 108, 105, अब यहाँ पे, 100, कितने 10s हैं यहाँ पे, 3, means 30 हो गया है, 3 10s है ना, 1 10, 2 10, और 3 10, मतला 3 10s, और 4 1s, 34, like this, 134, 156, यह 5 10s हने हैं हाँ पे, 156, number names, इसी तरह आपको यह numbers भी complete करने हैं, 109, 109, 120, 120, 138, 138, 159, 159, 194, 194, 165, 165, 165, 189, 189, 173, 173, 132, 132, 132, 147, 147, 147, 147, like this, you have to complete this exercise, question number 1, now question number 2, write the number names of the following numerals, यहापे आपको number names लिखने हैं, यहापे आपको numbers लिखने थे, यहापे आपको number names लिखने हैं, 107, 128, 156, 143, 185, 162, 191, 130, 179, इस तरही के से आपको number names लिखने हैं, Now, question number 3, यहापे एस्टों आपको missing numerals, मतलब जो number रहे गए हैं, जो छूटे होए हैं, उनको हम रीट करना है, 100, then 101, यहापे 102 लिखने हैं उसके बार, तो हमें को राइट हैं, 101, then 102, 103, then 104, then 105, then 106, 107, 108, 109, 110, then 111, okay, you will write here 111, like this, then 12, 13, 14, just like आप जैसे पढ़ते हो, counting, बस हो counting आपको complete करना हैं, Question number 4, यहापे लिखने हैं, जो numbers रहे गए हैं, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 113, 118, like this आपको ही complete करना है, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 197, 96, अब यहापे पीछे जाना हैं, 195, 194, 193, 192, 191, यहापे पीछे गए हैं, माइनस हो हैं, 8 के बाद 7 आगया हैं, तो बाक्वर्ट कांटीं हो गए हैं, 158, 157, 156, 155, 154, 153, 152, like this आपको complete, then numbers from 200 to 1000, अब 200 से लेके 1000 तर पूरा हैं, आपको एक्स्पेंड किया हुआ हैं, just like आप जैसे 101 से स्टार्ट करते हो, वैसे 201 से स्टार्ट करना है, just like आप आप देखें, 2 layers है ना, तो ये 200 होगा है, क्योंकि ये 100 और ये 100, तो ये 200 होगा है, ये 210 है, means 20, और ये 5 है, तो 5, तो 25 होगा है, 225, इसको आपको एसे पढ़ेंगे, ये 300 है, क्योंकि 3 है इसमें, तो ये 300, 110 है, means 1 लिखेंगे, और 2, 12, 312, एकी 10 है ना, आपके, 10 का एकी block है ना, तो ये 1 होगया, quick assessment, हम जल्दी से go through हो लेते हैं, 1, 2, 3, 4, means 400, 10 की place भी किते है, 1, 2, 3, 4, 5, 5 10 है, यहाँ 5 हो जाएगा, यहाँ पे 4, यहाँ 5, और यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 4 अगें, 4, 5, 4, इस तरह count करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, 454, अब इसको spending में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, F.O.U.R. 4, 100, 50, F.I.F.T.Y. 50, 4, F.O.U.R. 4, like this you have to complete it, the number thousand, okay, number thousand में क्या है, यहाँ पे, study the following, यहाँ पे 9 layers है, इसलिए 900 हो गया, यहाँ पे 9 10 है, तो 99, यहाँ 9 है, इसलिए 99 हो गया, 999, okay, write the missing numbers in order, 201 से 300 तकी counting है, students you can do very easily, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, like this you have to complete it, 300, means यहाँ पे जब 299 आएगा, फिर आप 300 लिखतो हो गया, okay, similarly, 301 से 330 तकी counting है, 301, 302, 303, यहाँ पे 328 है, यहाँ पे 329 पे 400, sorry, 329 पे 330, क्योंकि 29 के बाद 30 आता है न, तो 29 पे 30 लिखनेंगे, 330, like this, question number 3, write the numbers from 441 to 470, 441, 442, 443, यहाँ पे आप कहले 441 लिखीजे, लाकि आप तो याद रहेगा कि कैसे करना है, 441, like this, 442, 43, 44, 45, 46, इस तरह से complete होगा, 466, 467, 468, 469, and then 470, यहाँ पे आपका complete हो जाएगा, क्युक्य में से 470 तक ही चलाना है, all right, after that, question number 4, similarly, आपको यहाँ पे students सभी में missing numbers ही लिखना है, यहाँ पे आपको 601 से स्टार्ट करना है, यहाँ पे आपको 771 से स्टार्ट करना है, यहाँ पे 825 यहाँ पे 826, like this, complete हो जाएगा, question number 8, 961 से स्टार्ट करना है, 962, 63, 64 and so, यहाँ हम क्या लिखेंगे, 999, मतलब 3 times 9 लिखतेंगे, क्योंकि 94 है, 95 है, 96, 97, 98, 99, 999, और 999 के बाद आता है, 1000, इस तरीके से यह question आपका complete हो जाएगा, next, question number 9, write the number of hundreds, tens and ones for each number, means, जिसकी place पे जो है वो number आपको यहाँ पे लिखना है, hundreds की place पे 4 है, यहाँ पे आप 4 लिखोगे, tens की place पे 6 है, तो मैं यहाँ पे 6 लिखेंगे, और 5 किसकी place पे है, ones की place, तो यहाँ 5 लिखेंगे, 4, 6, 5, 6, 9, 2, 3, 4, 0, 5, 7, 7, 8, 1, 8, 9, 0, 5, like this यह complete हो जाएगा, question number 10, write the numerals for the following, means, यहाँ पे आपको numbers लिखना है, 255, कैसे लिखोगे, 255, 378, 707 है, तो 707, क्योंकि tens की place पे कुछ भी नहीं है, once directly दे दिया, तो 707, 0 क्यों, क्योंकि हमें 100 की place पे, sorry, tens की place पे कुछ भी नहीं मिला, 999, 999, 267, 445, 300 है, 300, 822, 822, question number 11, okay, question number 11 में आपको number names लिखने, 271, 335, 716, 832, spellings लिखने हैं आपको, 461, 999, यह 900 है, और यह 565 है, after, before, और between, यह आप हम students के जी स्टांडर्ड से ही पढ़ते आ रहे हो, कि जब कोई number होता है, जो पहले होता है, वो होता है before, जो number के बाद होता है, वो होता है after, और जो दो numbers के बीच में number आता है, उसे हम होता है, between, चीक है, before के लिए हमें minus 1 करना होता है, जो predecessor होता है, और after के लिए हमें plus 1 करना होता है, number में जो की successor कहलाता है, यहां हमें before लिखना है, 58 के पहले हैं का आता है, 57, 157, 755, 282, 394, लाइक दिस, अपको एक number पीछे जाना है, मेंस predecessor, minus 1 करना है, परशिन number 2, what comes after, मेंस जस उसके बाद क्या आता है, 145, प्लस 1 करेंगे, 146 हो जाएगा, प्लस 1 करेंगे, 633 हो जाएगा, यहां पर प्लस करेंगे, 900 हो जाएगा, और यहां पर 1 प्लस करेंगे, तो यह 480 हो जाएगा, परशिन number 3, name the 100 just after, इसके बाद का तुरत का 100 क्या आ रहा है, वो मेंचिन करना है, 500, मतलब 500 की लाइन के बाद कौन सी लाइन शुरू होगे, 600, 800, 800 के बाद 900 स्टार्ट होगा, 600 की बाद 700 स्टार्ट होगा, 736 की बाद 800 स्टार्ट होगा, 7 की बाद 8 आता है न, 800 हो गया, चीक है, जस्ट बिफोर वाला 100 बताना है, 265 के पहले 200 आता है, 916 के पहले 900 आता है, 599 के पहले 500 आता है, और 734 के पहले 700 आता है, ओके, पर्शिन number 5, इनके और इनके पीछ में क्या आता है 287, 288, 289 आपको यहाँ पर क्या लिखना है 288 और 289 दो नमबर्स छोड़ दिया रहे हैं 287 के बार 290 लिखा है 287 के बार आपका 288 आता है और यहाँ पर 289 आता है 289 उसके बार फिर 209 आता है लाइक दिस आपको यह कम्प्लीट करना होगा ठीक है मतलब 2-2 नमबर्स छोड़े हुए है तो आपको 2-2 नमबर्स लिखने होगा 415 है, 416, 417, 977 दिया है 78 हो जाएगा, 79 हो जाएगा 468 है तो 469, 470 हो जाएगा यह और लाइक पर फिर नमबर्स लिखने है 58, 59, 60, 161, 162, 163, 164 इस तरसे भूप्लीट करना है 450, 151, 152, 153, 154 845, 846, 847, 848, 849, 850, 851 क्योंकि 50 के बाद 51 आता है न? 52, यह तरीके सी आपका प्वेशिन नमबर्स लिखने हो जाएगा You all have to do all the questions of question exercise 2D in your fair notebook नीज आपको exercise 2A से लेके 2D तक अपनी copy में करना है यहाँ पर आपको answers मिल जाएगे Question number मतलब exercises जो भी हैं आपके 2A, 2B, 2C, 2D वो सारे exercises के answers आपको यहाँ पर मिल जाएगे ठीक है? So यह है class 2 का यहाँ से आप answers मैच कर सकते हों ठीक है? यह है 2B 2A बहुत easy है 2B का answer है यह सारा 2C का answer है Quick assessment के answers है और 2 यह सारा यह complete कर दिया 2D बहुत easy है तो you can do it very well Okay Students आपको 2A से 2D तक अपनी copy में complete करना है And that's all for today Thank you